यूबे विधान सभाचुनाव 2022 नजीक आते ही पार्टियों की बयान बाजी तो तेज हुई है लेकिन साथ में उम्मीदवारों की घोशड़ा के बाद उनको जान से मारने की धमकिया भी मिल रही है ताजा मामला बुलंदी शहर से सामने आया है यहां के बीजी प्रतियाशी प्रदीप चौधरी को जान से मारने की धमकी मिलने के बाद हरकम मचा हुआ है भाश्वर प्रतियाशी ने आरोप लगाया है कि फौन कॉल करने वाले व्यक्ति ने खुद का नाम खान साहब बताया और कहा कि हम तुझे गोली मार कर खत्म कर देंगे पुलिस ने मामले की जान शुरू कर दी है जान से मारने की धंगी मिलने के बाद भास्षे पृतियाशी प्रदीप चौधरी ने सपा पक निशाना सादा है में तहरीर दिये क्या पूरा मामला था किस तर्किय की धंकी दी गई है और क्या कहा गया है बाहरते जिन्ता पार्टी टैसर से में भाजपा करते हैं कर दो दो बच के चौब अन्मेंट पे आउट आउट आप मेंटरी से फोन आया उसने का भी प्रदीप सोथी कहा है उसने बताया मेरे दो साथ मेरे भाई यो सरदार नगर में परचार कर रहे हैं तो बोला वो सब सुने घाली गलोस्दी में कहना नहीं चाहता हो ने अब इस तरह कि मैंने उस सगा में ठीक हाई जिदर धंकियों से कहां रहे हैं तो उसमें चुनाबने लड़ने की कोई बात कही है नहीं मुझे आते ही तुझे गोली मारे दूँआ तो आप शासन पर शासन से क्या मांगते हैं तो यह जन सहला को देकर गवड़ा गया इसलिए वह पिछारों तरफ से योजना बना रहा है कि इसके पूंप सद्रा करके प्लेक्शन में डेमलाइज करते हैं तो और हम काड़ रने वाले हैं हम तो राम बक्ते हैं